tata Motors की तरफ से Commercial vehicle में सबसे फेमस गाड़ी की आज हम बात करेंगे टाटा ace gold के बारे में। इसे दोस्तों हम जानते हैं छोटा हाथी के भी नाम से। बड़ी अपडेट की बात करेंगे, इसमें आपको अब देखने को मिलेगी electric वाली वेरिएंट। जी हाँ, इसे हम जानेंगे Tata ACE EV यानी कि electric vehicle के नाम से। आइए दोस्तों बात करते हैं गाड़ी में हमें क्या नया बदलाव देखने को मिलेगा, परफॉर्मेंस के साथ हम बात करेंगे कीमत क्या है। तो सबसे पहले नेम, जैसे कि मैंने आपको कहा है, इसे हम जानेंगे Tata ACE EV के नाम से। इसके इंटीरियर की हम बात करेंगे, नया आपको देखने को मिलेगा सात इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम, साथ ही आपको न्यू जनरेशन देखने को मिलेगी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जैसा कि आप देख रहे हैं आज के जमाने के हिसाब से, जिसमें आपको दिखाए जाएंगे टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम। और इसमें आपको मिल जाती है I P six seven की वाटर प्रूफिंग की स्टैंडर्ड। जैसे कि दोस्तों हम जानते हैं बैटरी वाली गाड़ी है तो वहां पर वाटर नहीं जानी चाहिए शॉर्ट सर्किट से बचने के लिए, तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है I P six seven की वाटर प्रूफिंग स्टैंडर्ड। बाईस प्रतिशत के आपको दोस्तों चढ़ाई चढ़ने की क्षमता यहाँ पर देखने को मिलती है। साथ ही बात करेंगे बड़े बदलाव के बारे में, जो आपको मिल रही थी सात इंच की इंफोटेनमेंट सिस्टम, आप उसमें दोस्तों मैप यहाँ पर लगाकर आप देख पाएंगे। साथ ही आपको यहाँ पर ट्रैकिंग की भी सुविधा देखने को मिलती है कि आपके ड्राइवर ने गाड़ी कहाँ कहाँ तक लेकर गई है, सभी जानकारी आप ले पाएंगे अपने मोबाइल पर भी। साथ ही इस गाड़ी को आप फुल चार्ज कर पाएंगे एक सौ पाँच मिनट में केवल फास्ट चार्जिंग की सहायता से, और ये गाड़ी जीरो से लेकर तीस किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड पकड़ेगी केवल सात सेकंड में। इस गाड़ी की स्पेसिफिकेशन की हम बात करेंगे, बैटरी यहाँ पर मिल जाती है twenty one point three K M W की, एसी इंडक्शन आपको मोटर इसमें ऑफर किए जाएंगे, Power आपको ये गाड़ी देगी छत्तीस बी एच पी की। इसके रेंज की दोस्तों हम बात करेंगे, अभी आपको कही जा रही है लॉन्च के समय कि फुल चार्ज करने पर ये गाड़ी आपको देगी 154 किलोमीटर की रेंज, जो कि दोस्तों बहुत ही बेहतरीन है। इस वाली रेंज में दोस्तों आपको बदलाव देखने को मिल सकती है हर तरह के सड़क के हिसाब से, साथ ही आपने गाड़ी में कितना लोड लिया है, लेकिन 154 कही जा रही है जो कि है काफी ज्यादा बेहतरीन। इसके चार्जिंग मोड की हम बात करेंगे, दो आपको मिल जाते हैं फास्ट चार्जिंग, साथ ही आपको रेगुलर चार्जिंग। अगर हम चार्जिंग के समय की बात करेंगे, गाड़ी को अगर आप करते हैं फास्ट चार्जिंग से तो आपको दोस्तों 105 मिनट में गाड़ी चार्ज हो जाएगी 10 से लेकर 80 प्रतिशत के बीच में। और अगर आप इसे यूज करते हैं नॉर्मल यानी रेगुलर चार्जर से तो 6 से 7 घंटे में गाड़ी आपकी चार्ज हो जाएगी 20 से लेकर 100 प्रतिशत के बीच में। तो आपको शानदार यहाँ पर दोस्तों चार्जिंग के टाइम देखने को मिल जाती है। गाड़ी के दोस्तों ग्रॉस vehicle वेट है करीबन 1840 किलोग्राम। इसकी हम बात करेंगे सामान उठाने की क्षमता के बारे में, वो आपको मिल जाएगी 600 किलोग्राम की। दोस्तों कीमत की हम बात करेंगे, थोड़ा आप इंतजार करेंगे क्योंकि दोस्तों गाड़ी अभी नई है, अभी रिवील ही हुई है। इसके बारे में TATA MOTORS ने भी दोस्तों कुछ नहीं कहा है। जैसी कीमत की अपडेट होगी मैं आपको बताता रहता हूँ, साथ ही आपको बताऊंगा लोन कीमत और ईएमआई भी क्या है। आशा करता हूँ दोस्तों आप समझ गए होंगे। Tata ACE में आपको electric vehicle देखने को मिलेगी official TATA MOTORS की तरफ से। कोई आपको किट लगवाने की जरूरत नहीं है, सिंपल आपको दोस्तों फैक्ट्री फिटेड आपको सारी चीज मिलने वाली है। वेट करिए, बहुत जल्दी गाड़ी आपके सड़क पर भी देखने को मिलेगी, आपके शोरूम में भी आने वाली है। अपडेट के लिए सब्सक्राइब जरूर करिएगा चैनल को। इससे जुड़ी कोई भी सवाल हो कमेंट करिएगा। और यहाँ तक देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।